Hey guys, welcome back to another video. And जैसे कि आपको पता है कि pro kabaddi season ten शुरू होने में सिर्फ छः दिन का समय बचा हुआ है एंड कुछ बड़े अपडेट्स निकल के आई है इन कुछ दो दिन तीन के अंदर, वो आपको इस वीडियो में जानने को मिल जाएगा। तो वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, वीडियो के एंड तक बने रहिए। शुरुआत करते हैं सबसे पहले अपडेट के साथ। तो यहाँ पे बंगाल वॉरियर्स की टीम ने नया लोगो एंड जो नया जर्सी है वो यहाँ पे ऑफिशियल अनाउंस कर दिया है। पिछले जो अपडेट्स वाली वीडियो था उसमें मैंने बताया था जो जर्सी शो किया था एंड साथ ही साथ जो लोगो शो किया था वो बिल्कुल सही साबित हुआ है। ये यहाँ पे बंगाल वॉरियर्स का नया लोगो है एंड ओल्ड लोगो भी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। एंड आप बताइएगा आपको कौन सा लोगो ज़्यादा पसंद आया है। एंड साथ ही साथ बात की जाए नए जर्सी की, तो नए जर्सी भी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो। आपको ये वाला जर्सी बेहतर लगा या फिर पहला वाला बेहतर था, आप कमेंट करके जरूर बताएगा। कुछ यहाँ पे ऑफिशियल कैप्टन्स भी अनाउंस कर चुकी है कुछ टीमें। कौन कौन सी टीम अनाउंस की है? बंगाल वॉरियर्स की टीम ने अनाउंस कर दिया है, कप्तान यहाँ पे मनिंदर सिंह रहेंगे। पुनेरी पलटन की टीम ने अनाउंस कर दिया, कप्तान असलम इनामदार रहेंगे। गुजरात जायंट्स की टीम ने अनाउंस कर दिया है, कप्तान फजल अतराचली रहेंगे, वाइस कप्तान रोहित गुलिया रहेंगे। एंड यूपी योद्धास की टीम ने कप्तान अनाउंस किया है जो यहाँ पे प्रदीप नरवाल रहने वाले हैं। एंड सोर्सेज से पता चल रहा है कि पटना पायरेट्स के कप्तान भी सेम रहेंगे जो यहाँ पे नीरज कुमार है। अब जैसे कि आपको पता है कि आज आईपीएल का रिटेंशन डे है एंड आज के दिन कुछ ऐसी टीमें हैं जो यहाँ पे बड़ा डिसीजन लेते हुए दिख सकती है, because I P L दो हज़ार पच्चीस में हमें आ, मेगा ऑक्शन देखने को मिलेगा एंड इस मेगा ऑक्शन से पहले कुछ इंटरेस्टिंग कॉलअप देखने को मिल सकते हैं बाकी के आईपीएल टीम्स के द्वारा। एंड आज के जो आईपीएल रिटेंशन के हर एक अपडेट है वो आपको सिर्फ क्रिकेट गली के टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। सभी टीम्स अपने रिटेन, रिलीज प्लेयर्स, कुछ ट्रेड भी हो सकते हैं। हार्दिक पांड्या क्या मुंबई इंडियंस पे जाने वाले, सभी कंफर्मेशन आपको सिर्फ क्रिकेट गली के टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिलेगा। तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है, क्रिकेट गली टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए अगर आपको आईपीएल के रिटेंशन एंड ऑक्शन के अपडेट्स जानने हैं। टेलीग्राम पे जाके at the rate cricket Gully search कीजिए, नहीं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक प्रोवाइड कर देने वाला, उस पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हो। तीसरे अपडेट की बात की जाए तो तीन होम लेग्स के टिकट्स यहाँ पे ऑनलाइन बुकिंग स्टार्ट हो चुके हैं। कौन से स्टार्ट हुए? अहमदाबाद लेग का, बेंगलोर लेग का एंड साथ ही साथ पुणे लेग के जो टिकट्स है वो आप ऑनलाइन खरीद सकते हो, बुक कर सकते हो। कहाँ पे बुक होने वाला है? बुक माई शो के एप्लीकेशन, नहीं तो वेबसाइट पे आप टिकट्स खरीद सकते हो। बेंगलोर का लेग आपको पता ही होगा कि आठ से लेकर तेरह दिसंबर तक होगा। पुणे का लेग पंद्रह से लेकर बीस दिसंबर तक एंड सबसे पहला लेग ही अहमदाबाद का होगा जो यहाँ पे दो से लेकर सात दिसंबर तक होने वाला है। तो जो भी टिकट्स बुक करना चाहते इन तीन शहरों में आप बुक माई शो पे जाके अपने मन मुताबिक मैचेस के टिकट्स खरीद सकते हो। चौथे अपडेट की बात की जाए तो चौथा अपडेट बिल्कुल भी सही अपडेट नहीं है, एक हिसाब से सैड अपडेट है, because जिसे हम वॉइस ऑफ पीकेएल कहते हैं, कबड्डी का आवाज, sunil taneja इस बार कमेंट्री पैनल में देखने को नहीं मिलेंगे। जी हाँ, बिल्कुल आप सही सुन रहे हो, इस बार जो हिंदी कमेंट्री का पैनल है उसमें sunil taneja नहीं होने वाले हैं। अब रीज़न क्या है? रीज़न सिंपली यही है कि जियो सिनेमा ने इनको साइन कर लिया है। जैसे आकाश चोपड़ा का केस था कि स्टार स्पोर्ट में कमेंट्री करते हुए नहीं दिखते थे, लेकिन इस बार जियो सिनेमा ने इनको साइन कर लिया है एंड इस बार हमें पंजाबी कमेंट्री में अपकमिंग जो भी क्रिकेट के सीरीज है, on going India and Australia का जो सीरीज है, अगर आप पंजाबी कमेंट्री स्विच करते हो तो आप sunil taneja सर की जो वॉइस है सुन सकते हो। एंड इसी के कारण sunil taneja ने यही डिसीजन लिया हुआ कि pro kabaddi के कमेंट्री शायद से ना कर पाए एंड ये इन्होंने सोशल मीडिया पे भी कंफर्म कर दिया है। तो इससे आपको कितना इफेक्ट पड़ेगा? आप हिंदी कमेंट्री मोस्टली देखते होगे, तो क्या आप इनकी आवाज़ को मिस करने वाले हो कि नहीं मैचेस के दौरान? आप कमेंट करके जरूर बताएगा। मुझसे पर्सनली पूछा जाए तो मैं तो बहुत ही ज़्यादा मिस करने वाला हूँ, तो मोस्टली मैं तो इंग्लिश कमेंट्री में मैचेस को देखूंगा। आप कौन से में देखने वाले हो कमेंट्स में आप बता सकते हो। तो कुछ मेजर अपडेट्स है जो निकल के आया था एंड टेलीग्राम चैनल का जो लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप एक बार चेकआउट कर सकते हो। तब तक मैं मिलता हूँ ऐसे एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.